एक एक दिन की ये डूब रही सरकार।
अमीक जमाई जी, अमीक जमाई जी, थोड़ा सा मुझे भी समय दे दें, दो तीन चीजें आपको भी याद करा दूं और फिर अजय आलोक जी आप जवाब दीजिएगा। एक तो ये याद करा दूं, अगर प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं गए तो अखिलेश जी और राहुल जी भी Kolkata नहीं गए। चले जाइए ना, उनके पास तो समय होगा, वो तो प्रधानमंत्री भी नहीं है, थोड़ा तो समय होगा, चले जाते Kolkata, लेकिन नहीं गए, लेकिन नहीं गए।
नहीं नहीं, हमारे हमारे उत्तर प्रदेश में जो रेप सिटी है, रेप सिटी जो उत्तर प्रदेश है, हम तो रोज लड़ रहे हैं।
और, और एक और, एक और बात अजय आलोक जी, नीतीश बाबू और नायडू जी आपके साथ आ जाएं तो लंगड़े लूले, इनके साथ चले जाएं तो ये बाहुबली, ये, ये, ये क्या है?
नहीं, रिमोट कंट्रोल सरकार है। देखिए, हमारे प्रधानमंत्री का कैरेक्टर नहीं है।
ये
आजकल सुना है कि वो सुबह सुबह फोन करते हैं, गुड मॉर्निंग नायडू साहब, हाउ आर यू,
नहीं, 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 नहीं,
तो ये तो अच्छी बात है ना,
नीतीश बाबू कैसे हो, गुड
नाविका जी,
सभ्यता,
मॉर्निंग, सब ठीक हो,
नाविका जी, नाविका जी,
सभ्यता रखनी अच्छी बात
गठबंधन
नाविका,
है।
चलेगा, कब तक
नाविका जी,
अमीक जमाई जी
चलाओगे?
नाविका जी,
ये प्रधानमंत्री
हेलो how are you,
नाविका जी, ऑब्जेक्ट,
जी का पॉलिटिकल
पूछना कोई बुरी बात
उन्होंने कहा हमारे
कैरेक्टर
थोड़ी है।
प्रधानमंत्री का कैरेक्टर नहीं है,
नहीं है, ऑटोक्रेटिक कैरेक्टर है
गुड, गुड
हमारे
प्रधानमंत्री जी का।
मॉर्निंग तो सब लोग भेजते हैं इस देश में, व्हाट्सएप पर गुड मॉर्निंग सब लोग सबको भेजते हैं।
प्रधानमंत्री का कैरेक्टर नहीं है। आई स्ट्रांगली ऑब्जेक्ट। नाविक, नाविका जी,
आप अगर नहीं भेजते,
ये ये
नाविका जी, इन्होंने कहा कि हमारे
आप अगर नहीं
हमारे वजीर आजम का
प्रधानमंत्री का कैरेक्टर नहीं है।
भेजते तो नजरे इनायत रखिए, भेजा करिए, अच्छी बात है, सोसाइटी में बना कर रखा करिए।
मिजाज नहीं है, मिजाज नहीं है। वो तो सब पे भारी है, देश पे भारी है, पार्लियामेंट पे भारी है, कॉन्स्टिट्यूशन पे भारी है।
लेकिन, लेकिन अजय आलोक जी, अजय आलोक जी, लंगड़े लूले प्र-, मोदी के साथ नायडू और नीतीश इनके साथ रहे तो सारे बाहुबली, ये कौन सा नजरिया है?
नजरिया
नविका जी, अब अमित भाई पे सुन के मुझे फिर एक शेर याद आ रहा है। आज पता नहीं लगता शेरो शायरी चलेगी। शुक्र है यहाँ सिर्फ परिंदों ने उड़ना सीखा है, शुक्र है यहाँ सिर्फ परिंदों ने उड़ना सीखा है, वरना यहाँ तो हर दौर से गफलते गुमानी में लोग उड़ रहे हैं। अरे अमित भाई, भारत कैसे डूबेगा पैसिफिक ओशन में डाके? अभी आपने कहा प्रशांत महासागर में देश डूब रहा है, कैसे ले जाएंगे भारत को उठा के प्रशांत महासागर? अरे हिंद महासागर बोल देते, बंगाल की खाड़ी बोल देते तो समझ में आता।
नहीं, डुबा तो दिया है, इस बात से तो आप एग्री है ना, आप एग्री हो रहे हैं।
तो गफलते गुमानी कहाँ है ये तो दिख रहा है, बोली में भी दिख रहा है।
अच्छा, हिंद महासागर पे एग्री हो रहे हैं, नहीं नहीं, हिंद महासागर पे एग्री हो रहे हैं ना।
अरे करे प्रशांत महासागर में कैसे डुबाएंगे भाई, कैसे उठा के ले जाएंगे प्रशांत महासागर में? अच्छा सुनिए ना, आगे सुनिए।
देखिए, प्रधानमंत्री का जो कद है उन्होंने डुबा दिया, उन्होंने डुबा दिया अपना कद।
अरे ठीक है, चलिए हिंद महासागर आपने करेक्ट कर लिया, ठीक है। मैं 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 दूसरी बात, मैं दूसरी, अरे सुनिए सही, सुनिए ना, सुनिए ना।
राहुल गांधी का कद आगे बढ़ रहा है, अखिलेश जी का कद आगे बढ़ रहा है, जल भुन क्यों रहे भाई?
आज आप देखिए गफलते गुमानी में मैं क्यों गफलते गुमानी क्यों कह रहा हूं, अब आप सुनिए। आप लोग का, आप लोग का शीशा टूट रहा है, आपका शीशा टूट रहा है। जिस संविधान को दिखा दिखा के और एक फॉल्स नैरेटिव बना के आपने कुछ सीटें जीतनी जिससे आप गफलते गुमानी में आ गए हैं, उस, उस नैरेटिव टूट रहा है, वो क्षण क्षण कण कण टूट रहा है।
नहीं, आवाम को, आवाम को आप गफलत बता रहे हैं, इस देश की जनता को आप बता रहे हैं कि वो गफलत में है।
वक्फ एक्ट पे वो नैरेटिव टूट रहा है कि आप संविधान की बात करते हैं, आप संविधान की बात करते हैं, लेकिन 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 आप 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 मुसलमानों को बाकी देश से अलग समझते हैं।
नहीं नहीं, देश की जनता को आप बेवकूफ कह रहे हैं, गफलत में कह रहे हैं।
गैर बराबरी तो हो गया, धर्मनिरपेक्षता आप मानते नहीं है।
नहीं नहीं, आपको सीट मिल गई।
एक मिनट सुनिए अमित भाई, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था, आप आप अपने समय में बोलिएगा ना, आप अपने समय में बोलिएगा। देखिए फेक नैरेटिव बर्स्ट हो रहा है तो गुमानी आपकी टूट रही है।
आप कहते हैं इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन, भरा कांग्रेस, सब कोई खुलेआम ममता बनर्जी को गाली दे रही है, आप चुपचाप बैठे हुए हैं। कहाँ इंडिया गठबंधन? ममता बनर्जी के जरा उनतीस निकाल दीजिए, कितने बच गए आप दो सौ तैंतीस से? अरविंद केजरीवाल पहले ही घोषणा कर चुके हैं कि आपसे अलग हो गए, अलग चुनाव लड़ रहे हैं। दस में दस उपचुनाव के सीट है, कांग्रेस ने चार सीट ही मांगी, आपके महासचिव ने क्या जवाब दिया? दैट्स अ विशफुल थिंकिंग। बड़ा इंडिया गठबंधन है। आप जानते हैं कि कांग्रेस को ऑटोफेजी नाम की बीमारी है, वो अपने ही शरीर को खाना शुरू करती है, और आप कांग्रेस के शरीर का हिस्सा बने हैं तो कांग्रेस का खाना सबसे पहले आप ही बनेंगे। इस बात को मुलायम सिंह यादव जी से बढ़िया कोई नहीं जानता था, ये आप भी जानते हैं। यही डर सता रहा है आप लोग को। तो गफलत गुमानी में आप रहिए, हम क्यों रहेंगे? जब कांग्रेस खाना
अच्छा आलोक भाई,
अब
शुरू करेगी तो छटपटा के भागिएगा
आलोक भाई दस सेकंड,
अब अब शिवसेना शिवसेना वाले यहाँ बैठे हैं, इनसे भी मैं पूछूंगी।
जैसे पहले भागे थे।
आपकी जैकेट तो बड़ी सैफरन रंग की है, सोच सोच कैसी है ये मैं जानना चाहती हूँ।
चला दी।
फारूक अब्दुल्ला और राहुल गांधी एक साथ बैठे हैं और वो क्या कह रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं कश्मीर के बारे में? अब इस पर आपका क्या रवैया है? आपको ऐसा लगता है कि कॉन्फिडेंस उधर टूट रहा है और अलायंस इधर कश्मीर और पाकिस्तान की बन रही है? भैया, आप इन सोच और इन विचारों के साथ सहमत हैं?
नाविका जी नमस्ते। शेरो शायरी की बात चली तो अजय आलोक जी की पार्टी के लिए शेर है। ये पहले कह रहे थे कि हमको उड़ना है ऊंची उड़ान, और अब कह रहे हैं कि रास्ते में ही आ गई है हमको थकान। ये अजय आलोक जी की पार्टी की आज की स्थिति है। एक समय कहते थे कि एक अकेला सब पे भारी, अब की बार 400 पार, 350 के पार अकेले बीजेपी और बाकी 50 लेकर एनडीए के साथ 400 पार। खैर स्थिति सबने देखी। अब आपके मूल सवाल पे आता हूं, जम्मू कश्मीर के। जम्मू कश्मीर में धारा 370 हटाने के लिए शिवसेना ने दिल खोल कर देशभक्ति के रूप में एनडीए का साथ दिया, भारतीय जनता पार्टी और सरकार का साथ दिया। सरकार सफल हुई, धारा 370 हट गया। लेकिन सरकार 370 हटाने में तो सफल हुई, लेकिन उसके बाद जो जिंदगी जम्मू और कश्मीर के लोगों को देनी चाहिए थी वो देने में असफल हुई। ये आप भी मानेंगी, हम भी मानेंगे। आए दिनों जब हम सुनते हैं कि वहां आतंकवादी हमले हो रहे हैं, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, हमारे पुलिस के कर्मी शहीद हो रहे हैं, वहां के रहवासी घायल और आ, मारे जा रहे हैं, कश्मीरी पंडित भाई बहन इतने वर्ष बाद भी वहां स्थापित नहीं हो पा रहे हैं, तो मन व्यथित होता है कि क्या इस दिन के लिए आपको धारा 370 हटाने के लिए हमने समर्थन दिया था? हमने इसलिए दिया था कि जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र मजबूत हो, जम्मू कश्मीर खुशहाल बने, वहां नौकरियां आए, वहां रोजगार बढ़े, बिजनेस व्यापार बढ़े, जम्मू कश्मीर के नागरिक एक अच्छी जिंदगी जीने में सफल हो जाए और पाकिस्तान को हम करारा जवाब दे सके।
एक सवाल है इनसे,
लेकिन लेकिन आज स्थिति ऐसी नहीं है, आपको चुनाव में जाना पड़ रहा है क्योंकि
कुछ तो जवाब गया ना जब लाल चौक पर तिरंगा फहराया गया, कुछ तो जवाब गया ना लाल चौक पर जब तिरंगा है और लोग आइसक्रीम खा रहे हैं। क्यों अवनीजेश जी?
तो लाल चौक पे तिरंगा हमारा अधिकार ही है, वो हमें फहराना ही है।
अरे आनंद दुबे जी, अरे
वाह,
वो कोई भी सरकार
सुनिए
एक सवाल
हो,
सुनिए सुनिए
अधि,
नविका जी।
केंद्र में किसी भी पार्टी की
अधिकार तो है,
सुनिए ना आनंद दुबे जी,
सरकार हो, हमारा
होता क्या था,
सुनिए।
अधिकार है, हम फहराएंगे।
भूल गए हैं, भूल गए
अब
लेकिन भारतीय
हैं,
आनंद दुबे जी बैठे हैं,
जनता पार्टी के नेता इतने अहंकारी
एमनीजिया हो गया है।
नाविका जी, नाविका जी देखिए, मैं आपने मुझे बोलने के लिए कहा है ना, अब इनको चुप कराइए ना।
नविका जी क्यों हैं? ये इतने अहंकारी और तानाशाही क्यों हो जाते हैं? ये ये क्यों सोच लेते हैं कि देश के
अरे सुनिए तो आनंद दुबे
आनंद
ऊपर हो गए हैं?
जी,
भाई, आनंद भाई, अवनीजेश जी आपको समझाएंगे कि अधिकार क्या था और होता क्या था।
ये देश के ऊपर नहीं है नाविका जी, देश के अंदर ही रहते हैं।
अवनीजेश जी
मैं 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 बताता हूँ, सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में आज बात हुई है तो शुरुआत वहां से करूंगा और कश्मीर पे भी आऊंगा।
अच्छा, समझाइए, समझ।
कॉन्फिडेंस नाम की वो चीज होती थी, छत्तीस छप्पन इंच का सीना होता था कि मातोश्री से बाहर नहीं निकलते थे। हमारे हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जिसको जाना होता था मातोश्री जाते थे, वो दिल्ली आकर के कभी चक्कर नहीं लगाया उन्होंने। वो थे बाला साहब ठाकरे श्रद्धेय, जिन्होंने सावरकर के बारे में अगर किसी ने गलत टिप्पणी कर दी तो सार्वजनिक रूप से फोटो पे जूते मारे थे।
अच्छा।
वो थे बाला साहब ठाकरे। इसलिए बाला साहब ठाकरे की विरासत किसके पास है आनंद दुबे जी, आपको मालूम होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, इतना नहीं हुआ कि सिर्फ धारा 370 हट गई।
अच्छा,
आपको पहले फारूक अब्दुल्ला से पूछना चाहिए, आप सेना के बारे में कह रहे थे कि शहीद हो रहे हैं, वो तो कह रहे हैं सेना मिली हुई है जो आपका अलायंस का आदमी है। पत्थरबाजी नहीं हो रही, स्कूलों में आग नहीं लग रही, दलितों को, लाखों दलितों को आरक्षण का और नौकरी का लाभ मिला है।
नविका जी जरा मुझे बोलने देना।
आपको धारा 370 का कोई फायदा नजर नहीं आता, नहीं आएगा आपको नजर, क्योंकि चश्मा तो दूसरा पहना हुआ ना आपने, आपने तो चश्मा ही दूसरा पहन लिया, तो कैसे नजर आएगा। जम्मू कश्मीर में जितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, अरे वहां पर जहां पर जहां पर ये आपकी, आपकी इंडिया अलायंस की कहते थे कि वहां पर कोई तिरंगे को कंधा देने वाला नहीं मिलेगा, आज वहां पर आइसक्रीम खा रही है, खाई जा रही है जाकर के, तिरंगा झंडा लहर रहा है, 15 अगस्त पर तिरंगा रैली निकलती है, ये आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन देश को नजर आता है।
हाँ नाविका जी जरा बोलने देना।
ये वहां के जम्मू कश्मीर के लोगों को नजर आता है, ये शहला रशीद को नजर आता है, उनको नजर आता है, आपको नजर नहीं आएगा, क्योंकि आपने, आपने, आप जब दिल्ली, दिल्ली जाने वाले शिवसेना बन जाएंगे, जो शिव सैनिक दिल्ली जाने वाले बन जाएगा उसको नजर नहीं आएगा ये।
सही, सही है, सही है, सही है। नाविका जी जरा बोलने देने, मुझे भी बोलने दीजिएगा।
बिल्कुल, और यही sawal Public पूछ रही है।
तो अहंकार किसका टूटा है?
कृष्णकांत का यूट्यूब पर सवाल है, खुद को 100 का आंकड़ा कांग्रेस पार, पार नहीं कर पाई, दूसरों का कॉन्फिडेंस क्यों आंक रहे हैं? कमलाकर त्रिपाठी जी जवाब दीजिए।
नाविका जी, पहले तो मैं एक निजेश जी की उस बात का जवाब देना चाहूंगा जब वो प्रधानमंत्री के झुकने वाली बात कर रहे थे। एक दोहा मुझे याद आ गया, नमन नमन बहु अंतरा, नमन नमन बहु बान, ये तीनों बहुते नमे, चीता चोर कमान। तो ये जब चोर सेंध लगाता है तो झुकता है, चीता अटैक करने में झुकता है, और तीर जब फेंका जाता है कमान झुकती है। तो मो, मोदी जी का जो झुकना है वो अब इस तरह का हो गया है कि एक समय था सारे।
तीर, तीर वाला है।